Hello guys, welcome to my channel. मैं आपको आज बताऊंगा आयुष काउंसलिंग के बारे में क्या क्या हमको दस्तावेज चाहिए, क्या क्या हमको document चाहिए, उन सभी के बारे में। इतने document हमको आयुर्वेद की काउंसलिंग कराने के लिए चाहिए। आयुर्वेद की मतलब आयुष का मतलब होता है ए से आयुर्वेद, बाई से यूना, यूनानी, बाई से मतलब योगा, यू से यूनानी, एस से सिद्धा और एच से होम्योपैथी। इतने डिपार्टमेंट मतलब B M S, B H M S, B U M S, B S M S, इन सभी कोर्सों में यदि आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो उत्तर प्रदेश आयुष NEET करके काउंसलिंग होगी, उस पर काउंसलिंग कराना होगा। उसमें काउंसलिंग कराने के लिए आपको क्या-क्या document की ज़रूरत पड़ेगी वो सब मैं document बताऊंगा। सबसे पहले आवंटन पत्र। आवंटन पत्र मैं आपको बता दूं, जो आप काउंसलिंग कराओगे और जो सीट अलॉट होगी, जिस कॉलेज में भी आपको सीट अलॉट होगी उस कॉलेज, उस कॉलेज की एक लेटर निकलेगा जो वेबसाइट से डाउनलोड किया जाएगा कि इस कॉलेज में आपको सीट मिली है। आवंटन जिसे अलॉटमेंट लेटर बोलते हैं, वो चाहिए। आवेदन पत्र कॉपी, और तुम जो आवेदन किए हो उसकी पत्र की कॉपी चाहिए। आवेदन किए हो मतलब जो फॉर्म अप्लाई किए हो काउंसलिंग रजिस्ट्रेशन कर, कराते समय वो वाला, और NEET वाला भी रख लेना क्योंकि कभी कभी मांग लेता है। हाँ, और राष्ट्रीयकृत बैंक द्वारा निर्गत डिमांड ड्राफ्ट दस हज़ार पचास हज़ार, मतलब जो गवर्नमेंट वाले होंगे उनको दस हज़ार और प्राइवेट वाले होंगे उनका पचास हज़ार। चार फोटो एक पैक लिफाफे में पीछे रजिस्ट्रेशन नंबर लिखा हो, जो आयुष का रजिस्ट्रेशन नंबर, वो आयुष आयुष का रजिस्ट्रेशन नंबर लिखाया जाएगा जो आपने काउंसलिंग कराते समय रजिस्ट्रेशन कराया था वो वाला। और चार फोटो एक पैक में रख लो। NEET की रिजल्ट कॉपी, निवास प्रमाण पत्र, मूल निवास पते का प्रमाण पत्र, ये भी मूल निवास हो गया। पहचान का प्रमाण पत्र, आधार कार्ड। आयुष में केवल आधार कार्ड मांगेगा बस, वोटर आईडी नहीं चलेगा, पैन कार्ड नहीं चलेगा, डीएल आपका नहीं चलेगा, केवल और केवल आधार चलेगा। और जाति प्रमाण पत्र, कास्ट सर्टिफिकेट, दिव्यांग स्वतंत्रता संग्राम सेनानी N C C E W S प्रमाण पत्र। यदि इसमें से आपके पास कुछ भी है तो आप लगा कर लगा दीजिए, नहीं है कोई बात नहीं। कॉलेज का घोषणा पत्र, कॉलेज का घोषणा पत्र, ये आपको कॉलेज का घोषणा पत्र वेबसाइट पर आ जाता है, वहाँ से डाउनलोड कर लो, लिख लो, कॉलेज से वेरीफाई करा लो। हाई स्कूल की मार्कशीट और सर्टिफिकेट दोनों ही, लेकिन अब तो मार्कशीट और सर्टिफिकेट भी एक ही पर आता है, बहुत पहले आता था अलग अलग। इंटर की मार्कशीट और सर्टिफिकेट व अन्य दस्तावेज। अन्य दस्तावेज में क्या होता है, कुछ लोग होते हैं जो दूसरे धर्म से बिलोंग करते हैं, जैसे बुद्धिस्ट होते हैं तो उनका एक बौद्ध धर्म का सर्टिफिकेट होता है, माइनॉरिटी सर्टिफिकेट, वो अपना लगा सकते हैं। और जो सिख होते हैं वो भी माइनॉरिटी में आते हैं, जैन होते हैं वो भी माइनॉरिटी में आते हैं, मुस्लिम होते हैं वो भी माइनॉरिटी में आते हैं। नोट करके देखिए, सभी अभ्यर्थी निर्धारित प्रपत्र में दस्तावेज दस्तावेज लगाकर प्रपत्र का प्रारूप सबसे ऊपर संलग्न करें। मतलब सबसे ऊपर आपको यह लगाना हुआ, जिस पर उसका नाम, NEET रोल नंबर और रजिस्ट्रेशन नंबर स्पष्ट रूप से लिखा होना चाहिए। ये देखो यहाँ पर लिखा होगा नाम, NEET रोल नंबर और रजिस्ट्रेशन नंबर। रजिस्ट्रेशन नंबर वो जिसने जो आ, का आपने काउंसलिंग कराई है वो वाला रजिस्ट्रेशन नंबर। यह बी ए एम एस आयुष के लिए ये ये डॉक्यूमेंट आपको चाहिए, इतने डॉक्यूमेंट चाहिए। इसके अलावा जो भी एक्स्ट्रा आपके पास डॉक्यूमेंट हैं वो अन्य दस्तावेज में लगा सकते हैं। नहीं आपके ये पंद्रह डॉक्यूमेंट हैं, ये होना कंपलसरी है। ये नहीं होंगे तो काउंसलिंग में आपको फिर दिक्कत आ जाएगी। ये इस वजह से कह रहा हूँ, ये अपने डॉक्यूमेंट जब काउंसलिंग कराने जाओ बिल्कुल साथ लेके जाओ, और जैसे ही काउंसलिंग का शेड्यूल आएगा हम अपने चैनल पर डाल देंगे। इसीलिए आप हमारे चैनल को Subscribe करो, बेल आइकन प्रेस करो और अपने मित्रों के पास शेयर करो। धन्यवाद।